राम राम जी सभी भाई बहनों को, मैं बाबा रामदास और आप देख रहे हैं baba ki khari khoti। विनेश फोगाट पोडियम तक पहुंच के, पोडियम को छू के वापस लौट आई हैं। भारत का एक हंड्रेड परसेंट श्योर मेडल उन्होंने मिस कर दिया। क्या परिस्थितियां थी, क्यों नहीं आया मेडल, किन परिस्थितियों में वजन नहीं आया, आखिर खेल गांव में चल क्या रहा था और पिछले छह महीने से और दो साल से क्या चल रहा है, इसकी गहराई से जांच होनी चाहिए। वो चरखी दादरी के जो वो विधायक है सोमवीर सांगवान, उन्होंने जो मांग की है ना कि सुप्रीम कोर्ट के जज से जांच कराओ, मैं उसका समर्थन करता हूं, बिल्कुल कराओ, सीबीआई जांच कराओ कि आखिर एक खिलाड़ी पे करोड़ों रुपए पिछले दो साल में खर्चने के बाद भी पोडियम तक पहुंच के भी मेडल नहीं आया। क्या परिस्थितियां थी, क्या कारण थे? अब आप कहोगे जी इसकी क्या जरूरत है? नहीं जी नहीं, जो जिंदा कौमें होती है ना वो अपनी गलतियों से सबक लेती हैं, जो जिंदा कौमें होती हैं। बाकी अगर नाटक नौटंकी करना है, प्रलाप करना है, राजनीति करनी है तो करते रहो, पर आगे ये गलती न हो इसके लिए इस घटना से सबक सीखने की जरूरत है। तो मैं आज आपको वो बातें बता रहा हूं जो आपको हिंदुस्तान का कोई मीडिया नहीं बताएगा। किसी मीडिया वाले ने जानने की कोशिश ही नहीं की कि आखिर हुआ क्या। सब आपको यह बता रहे हैं सौ ग्राम वजन नहीं आया, क्यों नहीं आया, कमियां क्या थी, क्या गलतियां हुई, क्या उन गलतियों को होने से रोका जा सकता था उन घटनाओं को, क्या ये जो डिबैकल हुआ क्या ये हमारी गलतियों से हुआ, ये तो जांचना पड़ेगा कि नहीं, नहीं तो फिर वही गलती दोहराओगे। तो मैं आपको जो हुआ, कुछ पर्दे के सामने हुआ, बहुत कुछ पर्दे के पीछे हुआ, वो सारा घटनाक्रम आज बता रहा हूं। जब ओलंपिक में भारत की टीम जाती है तो वो IOA के झंडे तले जाती है, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, जिसकी अध्यक्ष हैं पीटी उषा।
तो IOA को टीम कौन देता है, कौन सेलेक्ट करता है? WFI. कहने का मतलब WFI की कुश्ती टीम IOA के झंडे तले ओलंपिक खेलने जाती है। तो उसको कहते हैं मिशन। जो पूरा जो 117 खिलाड़ियों की जो टीम थी, उनके साथ उनके कोचेस, पर्सनल स्टाफ, सब कुछ जो था, उसको कहते हैं मिशन। और उस मिशन का एक प्रमुख होता है, एक चीफ होता है, जिसे फ्रेंच में कहते हैं chef, C H E F, chef de mission, जो वो थे गगन नारंग। और जो मिशन के साथ जो ऑफिशियल हमारे डॉक्टर गए थे वो थे डॉक्टर पारदीवाला। अब WFI की टीम गई ना, WFI की कुश्ती टीम में 50 किलो में विनेश फोगाट भाग ले रही थी। किसकी टीम? WFI की। तो WFI का एक chief कोच भी था, कोचेस की एक पूरी टीम थी, बॉयज में थे, मेन में थे जगमिंदर सिंह जी, बहुत senior wrestler, senior most coach. Women में थे वीरेंद्र दहिया और एक मंजीत रानी महिला कोच और थी। तो एक बात बताओ आप, सिंपल सी बात, 50 किलो की पहलवान विनेश फोगाट का फाइनली जो इंचार्ज था वो कौन था? भारत का chief कोच। परंतु इस केस में chief कोच का या WFI का कोई संपर्क ही नहीं था विनेश फोगाट से। विनेश फोगाट न तो टीम, भाई विनेश फोगाट एक टीम का हिस्सा थी। टीम का मतलब क्या होता है? जिसमें 5 लड़कियां ओलंपिक खेलने गई थी, 2 कोच, एक फिजियोथेरेपिस्ट जो कि टीम का था। परंतु विनेश फोगाट का अपना पर्सनल स्टाफ था और उसका मिशन के साथ, टीम के साथ कोई संपर्क नहीं था। यहां तक कि कभी आज तक उसने टीम की लड़कियों के साथ ओलंपिक के इस पूरे अभियान में प्रैक्टिस नहीं की। अच्छा, जब हो, होता क्या है कि जब कुश्ती लड़ने जाता है पहलवान तो उसका कोच उसके साथ जाता है और आपने देखा होगा वहां कोने में कुर्सी लगा के बैठा रहता है और कुश्ती के दौरान कुश्ती पे नजर रखता है, अपने पहलवान को इंस्ट्रक्शन देता है, उसको बताता रहता है कि तू एक पॉइंट से आगे चल रही है, तू पीछे चल रही है, तेरा लास्ट स्कोर है, पॉइंट बराबर है, पर तू इस वक्त हार रही है क्योंकि उसका स्कोर ज्यादा है, आई मीन उसने ज्यादा स्कोर किया है, या तू अभी फिलहाल जीत रही है, 10 सेकंड बाकी है।
और तेरा लास्ट पॉइंट है, you are winning, defence, attack, ये वो सारी इंस्ट्रक्शन देता है। और अगर ऑफिशिएटिंग में कोई गलती हुई है ऑफिशियल से, मैच चेयरमैन, रेफरी, जज से, तो वो ऑब्जेक्शन के लिए वो जो स्पॉन्ज होता है ना, वो ऑब्जेक्शन करके कुश्ती को रुकवाता है। ये सारी ड्यूटी होती है कोच की। टीम का chief कोच है वीरेंद्र दहिया और मंजीत रानी। परंतु विनेश फोगाट की एक भी कुश्ती में आप वीडियो फुटेज उठा के देख लीजिए, आपको कुर्सी पे बैठे हुए वीरेंद्र दहिया नहीं दिखाई देंगे। वहां पर बैठा था विनेश का पर्सनल कोच हंगरी का वॉलर रॉकॉस, उसका पर्सनल कोच। पहली कुश्ती जीत गई, दूसरी जीत गई, तीसरी जीत गई, फाइनल में पहुंच गई। टीम से कोई मतलब नहीं, कोई संपर्क नहीं। टीम के कोच से, जो ऑफिशियल कोच है, उससे कोई संपर्क नहीं। एक पर्सनल स्टाफ है, वो सब काम कर रहा है। उसी दिन अंतिम की भी थी, अंतिम पंघाल। तो जो ऑफिशियल कोच थे वीरेंद्र दहिया एंड मंजीत रानी, वो अंतिम पंघाल। अब अंतिम पंघाल को भी वजन लाना है, विनेश फोगाट को भी वजन लाना है, मिशन को, WFI को और चीफ कोचेस को पता ही नहीं है ऑफिशियली। असल में जो हकीकत में इन लोगों के लिए विनेश फोगाट का कोई कहीं से कोई कांटेक्ट था ही नहीं इन लोगों का। तो उसका क्या वजन आया नहीं आया, क्या हुआ सारी रात क्या हुआ, मिशन को नहीं पता, chief कोच को नहीं पता, WFI को कुछ नहीं पता। तो जब chief कोच क्या कर रहा था, जब सेमीफाइनल बाउट हो गई विनेश की, उसके बाद शाम का सेशन शुरू हुआ, सभी खिलाड़ियों ने प्रैक्टिस की, क्योंकि अंतिम की अगले दिन कुश्ती थी, सॉरी अगले दिन अंतिम का वजन था, हाँ अगले दिन कुश्ती शुरू थी, तो अंतिम का भी वजन उसी दिन होना था। तो अंतिम के वजन की तैयारी कर रहे थे कोचेस। अंतिम का वजन शाम को उसको अंतिम को प्रैक्टिस कराई, स्ट्रेचिंग कराई, रिलैक्स किया, वजन चेक किया। वजन चार एक सौ ग्राम ज्यादा था रात में, एक शाम पहले। अगले दिन सुबह टाइम से उठाया उसको पांच साढ़े पांच बजे, फिर सोना बात ले गए, ट्रेनिंग कराई, वजन चेक किया, वजन आ गया, निश्चिंत हो गए। साढ़े सात बजे वेइंग इन था। तो अंतिम पंघाल को लेकर विमेंस के chief coach mister Virendra Dahiya और मंजीत रानी वेन्यू पर पहुंचे जहां वजन ले लिया जाता है। वहां पे chef de mission Gagan Narang और डॉक्टर पारदीवाला खड़े थे और बड़े उदासी बदहवासी की स्थिति थी। सात बज के पच्चीस मिनट, साढ़े सात बजे वजन शुरू है। तो मिस्टर दैया ने, जो chief कोच हैं रेसलिंग के, उन्होंने पूछा क्या हुआ, और ये उन्होंने सीधे पारदीवाला और गगन नारंग से पूछा, शेफ डी मिशन अर्थात जो मिशन के चीफ थे, क्या हुआ? बोले जी विनेश का वजन नहीं आया। अरे ओ my God, वजन नहीं आया। तो वहां पे विनेश जो है एकदम एकदम लस्त पस्त हालत में लेटी हुई थी, या शायद बैठी हुई थी। वीरेंद्र दहिया भाग के गए वहां, उसके सामने घुटनों के बल बैठ गए, उसके सिर पर हाथ फेरा, बेटा कोई बात नहीं, अभी पांच मिनट कोशिश कर ले। तो विनेश बोली जी को साहब पर मेरे उल्टी पड़न हो रही है। तो को साहब बोले उल्टी कर ले, सौ ग्राम ही तो है। बोले उल्टी लिकड़ती तो नहीं, मतलब नौसिया वॉमिटिंग वाली फीलिंग है, पर उल्टी अंदर से कुछ, अंदर कुछ होगा भाई जब निकलेगा। बोला बेटा हिम्मत कर, हिम्मत कर, ये वीरेंद्र दहिया ने बोला है। तब तक साढ़े सात बज चुके थे। साढ़े सात बजते ही, चूंकि अब अंतिम पंघाल का भी तो वजन देना था, तो कोच साहब विनेश को छोड़ के अंतिम पंघाल के पास चले गए। जब अंदर वजन होता है तो वहां खिलाड़ी के अलावा और किसी को भी जाना अलाउड नहीं होता, सब लोग बाहर खड़े रहते हैं, खिलाड़ी जाता है अपना वजन देके आ जाता है। अंतिम पंघाल अंदर अपना वजन देके आ गई। कहने का मतलब है सात बज के पच्चीस मिनट तक WFI या ऑफिशियल कॉन्टिंजेंट जो रेसलिंग का था उसको नहीं पता था कि विनेश फोगाट के साथ क्या चल रहा है या पिछली पूरी रात क्या-क्या घटनाक्रम हुआ है। They were into total darkness, उनको कुछ पता ही नहीं। क्यों? क्योंकि अगलों ने इनको बताने की कोई जरूरत ही नहीं समझी, कोई संपर्क ही नहीं था। मतलब गांव में एक आध छुट्टा सांड नहीं होता, अपनी मर्जी से घूम रहा है जहां है, जी पता नहीं किसका खेत चल रहा है, मतलब जिसका कोई किसी से मतलब नहीं होता, जहां मर्जी गया वहां मर्जी, मतलब इस टाइप का था। फेडरेशन को कोई जानकारी नहीं थी कि हमारे मेडल विनिंग रेसलर की क्या स्टेटस है सात पच्चीस तक। और मैं एक बात बता रहा हूं, ये मैं ऑफिशियल अकाउंट बता रहा हूं आपको, अगर कल को वाकई कोई जांच हुई या अगर कोई रिपोर्ट आई तो उसमें ये बातें आएंगी, आप देख लेना, मेरी एक एक बात आपको सच मिलेगी।
सात पच्चीस पे तुरंत वीरेंद्र दहिया ने WFI के प्रेसिडेंट संजय सिंह को फोन किया। संजय सिंह भागे भागे वेन्यू पे आए। तब तक पौने आठ हो चुके थे, ऑफिशियल टाइम निकल चुका था और विनेश फोगाट वजन न आने के कारण डिस्क्वालीफाई हो चुकी। मैंने ये पता लगाने की कोशिश की कि जब वजन नहीं आया तो फाइनली क्या वजन देने के लिए हॉल के अंदर विनेश फोगाट गई कि नहीं गई। वहां पे जो ऑफिशियल कांटा था, ऑफिशियल के सामने फाइनली वजन कितना आया, बोला इसकी कोई जानकारी नहीं है, हमको सिर्फ इतना मालूम है कि वो वजन में डिस्क्वालीफाई हो गई। फिर WFI के प्रेसिडेंट संजय सिंह ने निनाद लोलोविच जो UWW के प्रेसिडेंट हैं उनसे बात की कि सर ऐसी ऐसी बात है, क्या मतलब हमें कुछ पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा मिल सकते हैं? तो उन्होंने कहा यार मजाक कर रहे हो क्या? जो भी खैर उन्होंने कहा होगा कि ऐसी रिलैक्सेशन मांगना भी अपने आप में मजाक है। अब सर सवाल यह उठता है कि फेडरेशन का खिलाड़ी, IOA का खिलाड़ी, फेडरेशन की टीम, फेडरेशन का chief कोच, फेडरेशन की पांच लड़कियां खेलने गई भी हैं और ऑफिशियल स्टाफ को, फेडरेशन को पता ही नहीं है कि उनकी लड़की के साथ क्या हो रहा है, कहां है लड़की, क्या कर रही है, क्या खाया, क्या पिया, क्या ट्रेनिंग की, वजन आया नहीं आया, क्यों नहीं आया, कितना है, कुछ पता ही नहीं। ये तो वो बात होगी ना कि पुराने जमाने में मेडिवियल टाइम्स में राज्य इतना बड़ा होता था तो मुगल मुगलिया सल्तनत में कुछ ऐसे रियासतें होती थी जो अपने आप को आजाद घोषित कर देती, हम ना मानते तो ना राजा, हम तो आजाद हैं, हम नहीं देंगे लगान। एक आधी सल्तनत ऐसी, एक आधी रियासत ऐसी होती थी, वहां का राजा जो जागीरदार होता था या छोटे मोटे राजा होते थे वो दिल्ली के तख्त को डिनाई कर देते, हम ना मानते रहे तना राजा। ये तो वो स्टोरी नहीं हो गई, आपको नहीं लग रहा कि फेडरेशन को कुछ पता ही नहीं है? मैंने मैंने ये पता लगाने की कोशिश की कि क्या विनेश फोगाट का अपनी टीम के साथ, अपने टीम की सहपाठी सह जो लड़कियां थी उनके साथ की, या जो और कोचेस थे, पूरा मिशन था उसके साथ किसी किस्म का कोई संपर्क पिछले छह महीने या एक साल थे? बोले जी कुछ नहीं। बोले वो तो आजाद है, भारत सरकार पैसे लुटा रही है, पर्सनल स्टाफ है, पर्सनल, देखिए नाम क्या है, पर्सनल स्टाफ। खर्चा भारत सरकार का, खर्चा मेरा आपका, टैक्स पेयर्स मनी का, नाम है पर्सनल स्टाफ। बाप का माल है, पहले बताओ बाप का माल है। सतहत्तर लाख रुपए हमारी जेब के खर्च हुए हैं पर्सनल स्टाफ। अच्छा, अब पर्सनल स्टाफ की सुन लो। chief कोच कौन रहेगा? WFI का कोई से नहीं, IOA का कोई से नहीं, भारत सरकार का आ, या खेल मंत्रालय का या साई का कोई से नहीं। जो विनेश ने कह दी ओके जी ओके ओके। तो एक हंगरी का बॉलर है, वो chief कोच बन गया। फिजियोथेरेपिस्ट कौन रहेगा? जो विनेश ने कह दी, खाता ना भाई, जो विनेश ने कह दी वो सही। फिजिकल कंडीशनिंग एक्सपर्ट कौन रहेगा? जो विनेश जी ने कह दी। असिस्टेंट कोच कौन रहेगा? कोच के साथ एक असिस्टेंट कोच, वो जी मेरे पतिदेव रहेंगे। अच्छा, आपके पतिदेव की क्या क्वालिफिकेशन, आपका पति होने के अलावा आपके पतिदेव की क्या क्वालिफिकेशन है? आप क्या क्वालिफाइड कोच हैं एनआईएस की या किसी भी वर्ल्ड की किसी संस्था से, किसी इंस्टीट्यूट से? क्या आपके पति ने डिप्लोमा इन कोचिंग लिया है? नहीं। उन्होंने एनआईएस का सर्टिफाइड सर्टिफिकेट कोर्स जो 45 दिन का होता है, क्या वो भी किया है? नहीं। तो आखिर असिस्टेंट कोच, वो भी ओलंपिक का असिस्टेंट कोच किसको बना दिया? मेरे पति को बना दो जी। पिछले दो साल से पतिदेव साथ साथ रहते हैं 24 घंटे। खर्चा किसका? मेरा, आपका, टैक्स पेयर्स मनी, टॉप्स के खर्चे पे साई खर्चा दे रही है, मोदी जी दे रहे हैं। अच्छा जी, स्पैरिंग पार्टनर ये कौन तय करेगा? फेडरेशन का कोई मतलब नहीं, chief कोच का कोई मतलब नहीं। स्पैरिंग पार्टनर मतलब वो वो पार्टनर जिसके साथ पहलवान ट्रेनिंग करता है। स्पैरिंग पार्टनर कौन? विनेश ने तय कर दिया। उस स्पैरिंग पार्टनर का खुद का स्टैंडर्ड क्या है? डिस्ट्रिक्ट लेवल का भी कौन है? वो जो स्पेरिंग पार्टनर है उसका क्या स्टैंडर्ड है? उस वही स्पेरिंग पार्टनर रहेगा। इसका चयन किसने किया? विनेश फोगाट ने। बाप का माल है, जिसने मर्जी ले जाओ। पहले तो बहनें रिश्तेदार, दोस्त, मित्र। ऐसा भी हुआ है कि 55 किलो की पहलवान के स्पेरिंग पार्टनर 100 किलो के पतिदेव। जी हाँ, ऐसी भी हमारी एक टॉप्स की खिलाड़ी हुई है जो खुद 50 55 60 किलो की थी, उसका जो पार्टनर था वो उसका 100 किलो का हस्बैंड था। अब 50 किलो के पहलवान, 55 किलो की छोरी, 100 किलो के लो, लोग न क्या मुल्तानी मारेगी भाई मैट पर, कौन सी ट्रेनिंग कराता होगा वो? पर अंधी पीस रही है, कुत्ते चाट रहे हैं, कोई सवाल पूछने वाला है नहीं। मेरे किसा कोई सवाल पूछ ले, बोला बाबा तन देख लेंगे, तन काटेंगे, तू घने सवाल पूछे है। जी हाँ, तो स्पेरिंग पार्टनर विनेश की मर्जी का, खर्चा मारा। अच्छा मुझे एक बात बताओ, मान लीजिए कोई पीएचडी साइंटिस्ट है न्यूक्लियर फिजिक्स का, वो चांद पे रॉकेट भेजने का के प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है, उसका साथी, उसका असिस्टेंट कौन होना चाहिए? पीएचडी साइंटिस्ट है मान लो, उसका असिस्टेंट कौन होना चाहिए? वो भी तो पीएचडी लेवल का, न्यूक्लियर फिजिक्स का, इसका उसका उसी लेवल का होना चाहिए ना। या चपड़ासी कर दोगे कि ला भाई तू इसका असिस्टेंट हो ले, वो पीएचडी साइंटिस्ट उस चपड़ासी तो क्या बतलाओगा या क्या सलाह लेगा, वो क्या असिस्ट करेगा? भाई ओलंपिक में खेलने जा रहे हो, जो उसका पार्टनर होना चाहिए वो भी तो ओलंपिक लेवल का होना चाहिए। उसके रिफ्लेक्सेस, उसके शार्पनेस, उसके एक्शंस। अच्छा, जब हम कैंप में ट्रेनिंग करते हैं तो पार्टनर, देखिए रेसलिंग में पार्टनर बदल बदल के ट्रेनिंग करने का बहुत ज्यादा महत्व होता है। कैंपों में कहते हैं ना, जब इसीलिए कहते हैं जब पुराने जमाने में नेशनल कैंप्स लगते थे तो कैंप में चालीस चालीस पहलवान होते थे, रोज बदल बदल के प्रैक्टिस होती थी, पार्टनर चेंज होते थे। हर भाई जब आप एक ही पार्टनर के साथ रोज प्रैक्टिस करते हो तो उसके एक एक मूव का आपको पता होता है कि ये इसके रिफ्लेक्सेस हैं, ये इसकी कमजोरी, मैं यहां से अटैक करूंगा तो ये ऐसे। पर हर बार रोज आपका पार्टनर बदल जाए फिर, फिर तो आपको रोज नई स्ट्रेटजी बनानी है ना। आपका अपोनेंट तो रोज बदलेगा ना जब खेलने जाओगे। पर यहाँ पे एक ही पार्टनर चल रहा है छह महीने से, अंधी पीस रही, कुत्ते चाट रहे, पार्टनर का कोई स्टैंडर्ड ही नहीं है। डिस्ट्रिक्ट लेवल का पहलवान है, स्टेट लेवल का। विनेश फोगाट की पहलवानी चल रही है, पैसे मारे आपके खर्च हो रहे हैं। तो कहने का मतलब यह है कि विनेश फोगाट क्या कर रही है, कितना कर रही है, क्या खा रही है, क्या पी रही है, सो रही है, ट्रेनिंग कर रही है, नहीं कर रही है, वजन कितना है, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, फेडरेशन को कुछ पता ही नहीं, मिशन को कुछ पता ही नहीं, कोचेस को कुछ पता ही नहीं।
तो भैया जब आपको कुछ पता ही नहीं, एक बात बताओ ना, जब ये टीम उल्टी आ गई तो साई या खेल मंत्रालय बुला के पूछेगी, हाँ भाई आओ रे आ जाओ, के होया उड़े? तो वीरेंद्र दहिया जगमिंदर सिंह का मुंह देखेगा, जगमिंदर वीरेंद्र दहिया का मुंह देखेगा, ये दोनों मिलके मंजीत रानी का मुंह देखेंगे। बोले जी हमने बेरा ही नहीं, हमने कुछ पता ही नहीं। अरे पेरिस में क्या हुआ? बोले जी हमने क्या पता। ये तो हालत है। और ये व्यवस्था बनाई किसने है? जहां बाप को पता ही नहीं बच्चे कर क्या रहे हैं, बच्चे तो सारे आजाद हो गए, बाप ने मतलब ही नहीं, क्योंकि नए बाप पैदा हो रहे हैं। नए बाप कौन? जेएसडब्ल्यू, ओजीक्यू, ऐसे प्राइवेट स्पॉन्सर्स। नए बाप कौन? टॉप्स स्कीम, सारा खर्चा टॉप्स कर रही है, हम फेडरेशन को क्यों पूछे, तू कौन? चल है ना, खर्चा तो पड़ोसी दे रहा है, उसने बाबू कहेंगे। हाँ जी, अपने बाप को कोई बाप क्यों कहेगा जब खर्चा पड़ोसी कर रहा है? फादर्स नेम में पड़ोसी का नाम लिखाएंगे, तू कौन है? तब ये स्थिति है आज इंडियन स्पोर्ट्स की कि स्टार खिलाड़ी सिर पे चढ़े हुए हैं फेडरेशन के, IOA के, खेल मंत्रालय के। खेल मंत्रालय, IOA और साई और फेडरेशन सिर्फ यस मैन बन के रह गए हैं इन स्टार खिलाड़ियों के। इनकी हर अच्छी बुरी गलत नाजायज जायज मांग को पूरा करने के लिए ओजीक्यू, जेएसडब्ल्यू जैसी स्पॉन्सर कंपनियां और टॉप जैसी स्कीम में पैसा लुटाने वाले मोदी जी के कारिंदे बैठे हैं। फेडरेशन को कोई क्यों पूछेगा या chief कोच को कोई क्यों पूछेगा? अब पहलवान कहां जा रही है, कहां आ रही है, किससे परमिशन ले रही है, कोई मतलब नहीं। आपके खिलाड़ी, मैंने कहा जी आपके खिलाड़ी कहां रह गई? और हमने क्या बेरा, सारी टीम वापस आ गई, विनेश फोगाट नहीं आई, हमने क्या बेरा, हमने क्या मतलब, हमें पता ही नहीं कुछ। सारी टीम जी वहां राष्ट्रपति भवन गई, विनेश फोगाट क्यों नहीं आया, आपने छुट्टी दी? बोले मार तो कौन छुट्टी ले है, हमको कौन सूचित करके जाता है। बोले जी पंद्रह अगस्त पे झंडा फहराने सारी टीम गई, विनेश फोगाट नहीं गई। बोला मुझे क्या मालूम। बोला विनेश फोगाट कहाँ है, मुझे क्या मालूम। विनेश फोगाट पीएम के यहाँ क्यों नहीं गई, मुझे क्या मालूम।
भारत सरकार को कुछ पता ही नहीं है, फेडरेशन को कुछ पता ही नहीं है, अंधी पीस रही है, कुत्ते चाट रहे हैं। हमारे जैसे आदमी जब इस व्यवस्था पे सवाल उठाते हैं तो लोग कहते हैं यो बाबा घना बोले है। भाई साहब एक बात बताऊं आपको, एक पतंग थी, वो आकाश में बहुत ऊंची उड़ रही थी, तो वहीं बगल से एक चिड़िया जा रही थी, तो चिड़िया बोली आज तो बहुत ऊंचा उड़ रही है। तो ये पतंग बोली अरे इस डोर ने बांध रखी नहीं तो मैं तो चांद पे चली जाती, मैं तो इस डोर ने पकड़ रखी हूं, नहीं तो मैं तो चांद पे जा सकूं हूं। तो चिड़िया हंस के चली गई। तो ये बात डोर ने सुन ली कि अच्छा भाई हमने बांध रखा है तुझे, और डोर ने छोड़ दी, टूट गई डोर। फिर डोर से कटी हुई पतंग का क्या हाल होता है पता है ना आपको, कैसे लहरा के नीचे गिरती है। भाई जब तक ये ये जो डोर है ना, यही डिसिप्लिन की डोर है। जिस डोर ने आपको बांध रखा है, आपको लगता होगा इस डोर ने मुझे बांध रखा है, नहीं, डिसिप्लिन की वही डोर आपको उड़ा रही है। और जिस दिन ये डिसिप्लिन की डोर टूट जाती है ना, उस दिन आप कटी पतंग बन जाते हो। तो साहब आज हमारे स्टार खिलाड़ियों के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो गई है कि इनके ऊपर डिसिप्लिन की डोर नहीं है, डिसिप्लिन की कोई व्यवस्था नहीं रह गई है। ये अपनी मन मर्जी के मालिक हो गए हैं और ये अपने आप को सारी व्यवस्था के ऊपर, फेडरेशन के ऊपर, हर चीज के ऊपर समझने लग गए हैं। और जब आप जिसका जो स्थान होता है ना उसको वहीं रखना चाहिए। जब आप गलत जगह बिठाओगे तो यही होगा। और ये जो डिबैकल हुआ है इसके मूल में यही कारण है कि खिलाड़ियों को आजाद छुट्टा छोड़ दिया गया है। अभी तो परतें खुलेंगी, अभी तो नए नए खुलासे होंगे। वजन क्यों नहीं आया? वो विजेंद्र सिंह बॉक्सर ने भी बयान दिया है, हम तो पांच किलो घटा लिया करते थे, इसका ढाई किलो क्यों नहीं घटा? अमन का भी साढ़े चार किलो ज्यादा था, वो भी पहले दिन तीन कुश्ती लड़के चौथे दिन लड़ा है पेचेस, उसका कैसे आ गया साढ़े चार किलो, इसका क्यों ना आया ढाई किलो? अब तो शोकॉज होना चाहिए ना, शोकॉज में पूछा जाएगा हाँ भाई विनेश फोगाट बताओ क्यों नहीं आया वजन।
तो जी जैसे जैसे खबरें आएंगी मैं आपको आपके सामने लाता रहूंगा। आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं सर नई खबर के साथ। Thank you very much.